नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 और 30 नवंबर तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आए हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जिसके लिए आपकी आंखें तरस गई थी कि यह चीज़ हमें कब मिलेगा, दोस्तों वह चीज़ आपको मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी की आशीर्वाद ऐसा है कि दोस्तों अब अपने जीवन काल में आने वाले दो दिनों के अंदर पूरा जीवन आपका बदलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि जब भी ईश्वर अपने भक्त के जीवन काल में चमत्कार करते हैं तो दोस्तों उनके जीवन काल की सारी बातों को देखते हैं कि वह व्यक्ति कौन सा कार्य किए हैं, कौन से कार्य उनके लिए अच्छा था और कौन सा कार्य गलत था। और दोस्तों पिछले कई समयों से आप अपने जीवन काल में लगातार मेहनत पर मेहनत, यकीन पर यकीन और भगवान पर विश्वास करते आ रहे हैं। तो दोस्तों आपको भगवान कैसे यह खुशखबरी नहीं देते, भगवान भी यह चीज़ देने के लिए बेकरार हो रहे थे। लेकिन दोस्तों वो कहते हैं ना कि भगवान हर कार्य को समय पर ही देते हैं। भले ही आपको लगता होगा कि यह चीज़ जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं यह हमें नहीं मिलेगा, लेकिन दोस्तों आने वाले दो दिनों के अंदर भगवान आपके सब्र का, आपके इतिहास का बड़ा फल देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों यह खुशखबरी को देखकर आपके जो जलते थे दोस्तों, वे आपकी तरक्की को देख नहीं पाते थे, उसके शरीर से पसीना बंद नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, और आपके आस पड़ोस में भी यह देखकर बोलेंगे कि किस्मत तो हो ऐसी। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इतनी बड़ी खुशखबरी के साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी, कुछ बातों को ध्यान में रखकर चलना होगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इसीलिए वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की सीधा आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक अच्छे विचार से, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी और यह ज्ञान आपको आगे की ऊंचाइयों तक लेकर जाने वाले हैं। एक बार एक राजा नगर भ्रमण को गया। रास्ते में देखा एक छोटा बच्चा माटी के खिलौना को कान में कुछ कहता फिर तोड़कर माटी में मिला रहा है। राजा ने अचरज से पूछा, तुम ये सब क्या कर रहे हो?
बच्चे ने जवाब दिया, मैं इनसे पूछता हूँ, कभी राम नाम जपा है? ये नहीं बोलते तो माटी को माटी में मिला देता हूँ। राजा ने सोचा, इतना छोटा सा बच्चा इतनी ज्ञान की बात। राजा ने बच्चे से पूछा, तुम मेरे साथ मेरे राजमहल में रहोगे? बच्चे ने कहा, जरूर रहूंगा, पर मेरी चार शर्तें हैं कि जब मैं सोऊं तब तुम्हें जागना पड़ेगा, जब मैं भोजन करूंगा तुम्हें भूखा रहना पड़ेगा, मैं कपड़े पहनूंगा मगर तुम्हें नग्न रहना पड़ेगा, और जब मैं कभी मुसीबत में आऊं तो तुम्हें अपने सारे काम छोड़कर मेरे पास आना पड़ेगा। अगर आपको ये शर्तें मंजूर है तो मैं आपके राजमहल में चलने को तैयार हूँ। राजा ने कहा, ये तो असंभव है। बच्चे ने कहा, राजन तो मैं उस परमात्मा का आसारा छोड़कर आपके आसारे क्यों रहूं, जो खुद नग्न रहकर मुझे पहनाता है, खुद भूखा रहकर मुझे खिलाता है, खुद जागता है और मैं निश्चित सोता हूँ, और जब मैं किसी मुसीबत में होता हूँ तो वो बिना बुलाए मेरे लिए अपने सारे काम छोड़कर दौड़ा आता है। जी हाँ दोस्तों, कथा का भाव केवल इतना ही है कि हम लोग सब कुछ जानते समझते हुए भी बेकार के विषय विकारों में उलझकर परमात्मा को भुलाए बैठे हैं, जो हमारे पल पल संभाल कर रहे हैं, उस प्यारे के नाम को भुलाए बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। भाई दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि यह दो दिनों के अंदर में माँ लक्ष्मी आपको वह क्या देने वाले हैं, जिससे कि दोस्तों आपकी आंखें तरस गई थी और आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार करने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस धरती पर कोई ऐसा इंसान नहीं है जो कि यह चीज़ न चाहता हो कि उनके जीवन काल में पैसा ना आए, उनके जीवन काल में खुशियां ना आए और उनके जीवन में घर परिवार में सुख शांति ना आए। जी हाँ दोस्तों, बेशक सी बात है कि दोस्तों हर इंसान यह चाहता है कि उनके जीवन काल में उतना धन हो ताकि वह अपने जीवन काल में कोई भी वस्तु हो उन्हें खरीद सके, जो भी उनके जीवन काल की पर्याप्त मात्रा में धन है उन्हें वह अर्जित कर सके। और हर कोई चाहता है कि उनका किस्मत का धन प्राप्त हो जाए और वह अपने परिवार के साथ सुखी संपन्न जी सके। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह दो दिनों के अंदर में पहले ही दिन से दोस्तों शुरुआत बहुत ही बेहतरीन होगी। प्रभावशाली लोगों से मुलाकात का अवसर मिलेगा, साथ ही लक्ष्य प्राप्ति में भी सहायता मिलेगी। संतान की किसी उपलब्धि से संबंधित खुशखबरी मिल सकती है। और दोस्तों इन दो दिनों के अंदर में माँ लक्ष्मी आपको ऐसा धन देने वाले हैं जिसे कि दोस्तों आपके पूरा परिवार बैठकर खाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों वह धन कोई छोटा रकम नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, वह धन पुश्तों पुराना कोई उधार दिया हुआ पैसा मिल सकता है। दोस्तों किसी पुरानी योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। आज कोई बहुत बड़ी दुविधा दूर होगी। घर के वरिष्ठ और अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन से कई मुश्किलों का भी समाधान निकलेगा और मानसिक सुकून बना रहेगा।
दोस्तों, दिन कुछ व्यस्ततापूर्ण रहेंगे, लेकिन सफलता मिलने से थकान भी दूर हो जाएगी और आपकी कार्यशैली से लोग प्रभावित होंगे। दोस्तों, आपके अच्छे कर्म होने के कारण और भगवान की कृपा से इसमें गृह स्थिति आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। अचानक किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। दोस्तों, आज आपने बहुत बड़ी चतुराई से काम सफल करने वाले हैं। आज अपनी चतुराई से किसी भी समस्या का समाधान पाने में समक्ष रहेंगे। जो काम पिछले काफी समय से रुके हुए या अटके हुए थे, दोस्तों आज अल्प प्रयास से ही पूरे होने की संभावना है और किसी रिश्तेदार से शुभ समाचार भी मिलने से खुशी मिलेगी। दोस्तों, आज बहुत ही व्यस्ततापूर्ण और लाभकारी दिन है। अपने उद्देश्यों पर पूरा ध्यान दें, अवश्य आपको सफलता मिलेंगे। पारिवारिक या सामाजिक गतिविधियों में भी अपने निर्णय को ही सर्वोच्च रखें। रिश्तेदारों के साथ व्यवहार करते समय व्यवहार में सभ्यता भी रखना जरूरी है। दोस्तों, इतने सारे खुशखबरियों और कामयाबियों के साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत होगी। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बनाकर रखें। ऐसे लोग आपकी मानहानि और अपमान का कारण बन सकते हैं। आपकी गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। कहीं भी निवेश संबंधी फैसला लेने से पहले उस पर उचित सोच विचार अवश्य कर लें। व्यवसाय में अगर कुछ नवीकरणीय या विस्तार संबंधी योजना बन रही है तो दोस्तों उसमें विशेष रूप से अपना ध्यान रखें। किसी बाहरी व्यक्ति की वजह से घर में कुछ नकारात्मक वातावरण होगा, बेहतर होगा कि दूसरे का हस्तक्षेप अपने परिवार पर न पड़ने दें। इनके साथ साथ दोस्तों इसमें व्यापार में बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। दोस्तों, आपके विरोधी भी कुछ नुकसान करने की फिराक में रहेंगे। कार्य क्षेत्र की आंतरिक व्यवस्था में कुछ बदलाव करना जरूरी है। नौकरी पेशा व्यक्ति अपने लक्ष्य को पूरा करने में समर्थ रहेंगे। और दोस्तों, घर परिवार के लिए भी समय निकालना पारिवारिक संबंधों को और अधिक मजबूत करेगा। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य रहेगा, जिससे आत्मविश्वास और आत्मबल में वृद्धि होगी। दोस्तों, पति पत्नी आपसी सामंजस्य से घर की व्यवस्था मधुर बनाकर रखेंगे। प्रेम संबंधों में भी नजदीकी आएगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो मौसम का असर आपके स्वास्थ्य पर हो सकता है। इस समय अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनाने के लिए उचित आहार लें। वर्तमान नकारात्मक वातावरण की वजह से सावधानी रखना उचित रहेगा। आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें। दोस्तों, मैं बात कर रहा था आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, हर शुक्रवार के दिन मंदिर में जाकर माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु को लाल रंग का फूल अर्पित करें और प्रतिदिन सुबह उठकर स्नान आदि करके तांबे के लोटे से तुलसी को जल अर्पित करें और तुलसी के पत्ते को लोटे में डालकर पूजा करें। अब इस जल को घर के प्रत्येक स्थान पर छिड़कें। इससे दोस्तों आपके घर में सुख समृद्धि और धन की बरसात होगी। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका लकी रंग और लकी अंक क्या है। दोस्तों, आपका लकी रंग गुलाबी है और लकी अंक पाँच है।
दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।